नश्कार मैं हूँ रतना और आप देख रहे हैं एनिस टूडे शुरुआत करते हैं मध्य प्रदेश की खास खबरों के साथ खबर मध्य प्रदेश के छिंदवारा जिले की है छिंदवारा तहसीर में पटवारी को 5000 की रिश्वत लेते हुए लोकायूग पुलिस ने पकड़ा जमीन बटवारे के नाव पर पटवारी ने मांगी थी 5000 रुपे की रिश्वत लोकायूग पुलिस के दल प्रभारी निरिक ने बताया कि आवेदक अनिल सरेयाम जमीन नामांतर में सुधार करने के एवच 5,000 रुपए की रिश्वत की मांग की गई थी जिसकी शिकायत आवेदक अनिल ने लोकायुक्त विभाग जबलपुर को दी थी जिसमें आज लोकायुक्त पुलिस ने कारवाई को अंजाम दिया है और 5,000 के दिश्वत लेते वे उन्हें रंगवे हाथों पकड़ा है लोकायुक्त पुलिस टीम में दल प्रभारी निरीक्षक स्वापनिल्दास निरीक्षर मंजुकीरत तीर्की निरीक्षर भूपेंद्र दिवान आरक्षक जावेद खान अतुल शिर्वास विजय पटवारी का नाम है सुशील सराटे से मिला तो उप्तकार के लिए सुशील सराटे के दुवारा 5,000 रुपे रिश्वत की डिमांड की गई जो विदीवत लोकायुक्त के दुवारा रिकॉर्डिंग कराई गई रिकॉर्डिंग कराने में इस पस डिमांड आने के बाद बैंक का नाम लेकर लोन के नाम दस्तावेज मांग दिलवाया बैंकों से लोन अब लोन के किष्टों की वसूली करने घरों में जाकर दे रहे दबाव और धंकी गुंडो द्वारा धंकाया और घरीली महिलाओं के साथ किया जारा भद्रता बत्तवीजी की शिकायत लेकर त मुझेल कर दिया है बिदी ब्रुद एक एक महिला को यह कहके पैसा दिया गया कि सासनकी योजना नहीं लगेगा और एक एक उना को दधत्ध कंपनियों के एजेंटों द्वारा और दलालों द्वारा ले्टों दिया गया लेकिन इन से खीच लिया गया ये लाईली वहना द जोकि आसे हैं अगली खबर उमरिया से ग्राम पंचायत के नाम बदले बिच्छिया से और तक्तकई लेकिन समस्या जस्कितर सरपंच सचीव भाग नहाई अपनी जिम्मेदारियों से ग्राम पंचायत की जंता परिशान होने को मजबूर जिम्मेदार हुए मौन सरकार लाग दावे करें लेकिन विकास के जमीनी अस्तपेड विकास नजर आता ही नहीं ताजा मामला टक्टकई पंचायत का है जहां वर्तमान विधायक श्रीव नरायन सिंग ने स्कूल से तालाब की और ग्रेवल रोड का भूमी पूजन 2021 में बड़े धूमधाम से ग्रामिडों की सामदा करना पड़ता है स्वाथ से ना होने की वज़ए से हमें दूर जाने में परिशानी का सामदा करना पड़ता है एनिस टूडे से निरजादो की रिपोर्ट के बारे में हम यह जानते हैं इसको सर्पाइश एजेंसी के दुवारा आप तक निकार लगए और इसमें जो अगली खबर दात्या से दात्या पुलिस अधीक्षब प्रदीप शर्मा के द्वारा चलाये जारे चेकिंग अभियान तहत दात्या सीविल लाइन थाना टी आई धावल सिंग चोहान द्वारा में फोर्स के थाने के सामने चेकिंग के दौरान एक सिलेरियो कार में अवैध हतियार सहित 5 आरोपी गिरफतार कार में सवार आरोपी विक्रम दांगी जो खीरा नाइका रहने वाला है उसके साथ ही यश्वीर दांगी राजेश दांगी अंकुष दांगी और मोनु दांगी बुहारा ये सब गुल्माओं के रहने वाले इनके कबजे से 1 315 बोर का देस अगली खबर मद्य प्रदेश के दत्या जिलेश से प्रभारी और प्रदेश के लोक निर्मार मंत्री सुरेज धाकरने मंगलवार को दत्या पहुंचे मापीतामरा बगला मुखी मा की पूजा अर्चना की और भगवान शंकर बल खंडेशर का जलब शेक किया इसके बाद प फसल बीमा योजना के तहट रभी और खरी फसलों की बीमा राशी 27 करोड बानबे लाग पचास हजार किसानों के खाते में अंतरण की गई इस मौके पर विंदावन धाम दातिया में छेत्रिय सांसे संध्यारा यूवानेता डॉक्टर सुकरण मिश्रा कलेक्ट्रेट संजे कुमार पुलिस अधीक्षक प्रदीप शर्मा जिला पंचायत के मुख्य कारपालन अधिकारी कमलेश भारगव विशेश रूप से उपस्तित रहें इस जरौन राजगर जिले में आईज़ित राज अस्त्रिय किशान कल्यार महा कुंबे के मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चोहान और केंद्रिय रक्षा मंत्री राजनात सिंग द्वारा उद्योधन के सीधे प्रसारव को भी किसान भाईयों ने लाइफ सुना और देखा मुख्यमंत्री कृषक बयाज माफी योजना के तहट किसानों को बयाज की राजशी उनके बैंक खातों में जमा करा दी गई है जिससे किसानों को अब खात बीज असानी से मिल सकेगा मन्त से कलेक्टर संजे कुमान ने कहा सरकार ने किसानों के हित के लिए अन्युप्योग ग्योजनाई के द्वारा लाब दिया है आज भी मुख्यातीती प्रभारी मंत्री जी के द्वारा रिड माफी के प्रमार पत्र वित्रित किया जाएंगे बढ़ते हैं अंगली खबर की और विदिशा में कुरवाई मंडी बमोरा रेल्वे स्टेशन के पास प्रेमी जोड़े ने ट्रेन से कटकर की आत्महत्या मंडी बमोरा स्टेशन की रेल्वे पट्री पर मिला प्रेमी प्रेमी का कश्रा जानकारी के अनुसार लड़का डीज टोल नाके पर गुंडागर्दी के खिलाफ आज कर्णी सेना ने चक्का जाम कर दिया खबर मिलने पर मौके पर पहुची पुलिस ने करवाई कर आज वाशन देकर जाम हटाया उजयन उनेल मार्क पर इस्तित टोल नाके पर वहन चालोको और महिला यात्रों के साथ टोल करमचारियों दार की जानी गुंडागर्दी के खिलाफ आज कर्णी सेना ने मोर्चा खोलते वे टोल नाके पर पहुचकर चक्का जाम कर दिया इसकी वज़ा से टोल के दोनों और गाडियों की काफी लंबी कतारे लग गई नाराज कार करता है यहां काफी देर तक नारे बाजी करते रहे ख़बर मिलने पर भेरुगर्द पुलिस मौके पर पहुची और कर्णी सेना के कारकरताओं से बात चीत कर उचित कारवाई का आश्वाशन दे कर चक्का जाम खतम किया करनी सेना के कारकरताओं का कहना था कि उक्त टोल पर हिस्ट्री शीरे बदमाश काम कर रहे थे जो आए दिन वहां चालोकों के साथ गुंडा गरती कर अभधरता करते थे CSP सचित परेत ने बताया कि टोल पर तैना सभी कर्मचारियों का पुलीस वेरिफिकेशन कराया जाएगा यदि किसी का अपराधिक रिकॉर्ड मिलता तो उसे वहां से हटाया जाएगा अगली खबर मध्यप्रदेश के देवास से देवास बाइपास पर खुले याम जिसमें फरोशी का धंदा और जोगिक थाने के प्रिंस होटेल में नौ लड़के आठ लड़कियों को सेक्स रैकेट में पकड़ा गया है कुछ लोग होटल पर काम करने वाले भी पकड़े ग लंबे समय से मिल रहे शिकायतों के चलते आज पुलिस की एक टीम ने उक्त होटल पर छापा मारा तो वहां सेक्स रैकेट में लिप्त आठ यूवतियां और नौ यूवक को पुलिस ने गिरफतार किया है महिला पुलिस्टेशन संजर शर्मा उध्यों की थाना प्रभारी अजय चानना और संयू टीम द्वारा करवाई की जा रही है अनातिक कार्यों में लिप्धाराओं में प्रकरण दर्श करके करवाई की जा रही है एनिस्टूडे से रिपोर्टर हरस्रद महता की रिपोर्ट फिलाल के लिए इतना ही MP की तमाम बड़ी खबरों के लिए अजय टूर्ट पर फिलाओं में लिए एनिस्टूडब भी एनिस्टूड़ कै रजा रही है